सो स्टूडेंट्स, अब देखते हैं हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, ठीक है। तो ह्यूमन आई के विज़न के रेंज को एक्सटेंड करने के लिए हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करते हैं। ओके, ह्यूमन आई भी एक तरह से ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट ही है, क्योंकि इसमें भी इमेज फॉर्म हो रहा है रेटिना में, तब जाके हम उसको सेंस कर पाते हैं, विजुअल सेंस हमें मिलता है। एक नेचुरल मान के चलते हैं एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है। तो विज़न के रेंज को इंक्रीज़ करने के लिए हम ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करते हैं। ओके, तो हम यहाँ पे three different types of optical instrument देखेंगे। दो microscope होगा, एक सिंपल microscope, एक कंपाउंड microscope और एक टेलीस्कोप होगा। तो बिफोर गोइंग टू microscope और टेलीस्कोप, सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा ये टर्म। हमें समझना है विजुअल एंगल क्या होता है, विजुअल एंगल, ठीक है। तो विजुअल एंगल क्या होता है? कोई भी ऑब्जेक्ट या इमेज, ओके, यानी ऑब्जेक्ट और इमेज जो भी एंगल आई पे फॉर्म करेगा, ओके, जैसे यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट है सपोज, या ये एक ऑब्जेक्ट है, वन या टू, कोई भी एक ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे आई है, इसके टॉप पॉइंट से हमने इसको ऐसे एक लाइन लिया, तो ये जो एंगल फॉर्म कर रहा है आई पे, उसको हम बोलेंगे विजुअल एंगल। तो यहाँ से क्लियरली दिख रहा है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट या हाइट ऑफ इमेज इंक्रीज होने के साथ विजुअल एंगल भी इंक्रीज होगा, ठीक है। So it is visual angle, the angle subtended by object और image at eye, that is known as visual angle. तो इसका यूज़ होगा आगे। हम देखते हैं microscope क्या होता है। microscope मीन्स होता है किसी भी ऑब्जेक्ट को हमें मैग्नीफाई करके देखना है, उसके नॉर्मल साइज से हमें उसको मैग्नीफाई करना है, एनलार्ज करके अगर देखना है तो हम जो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं उसको हम कहते हैं microscope, ठीक है। तो microscope में दो टाइप के microscope हम पढ़ेंगे, simple microscope and compound microscope. Okay, तो दोनों ही microscope में हमें ये फाइंड करना है microscope का मैग्नीफिकेशन। तो वहाँ पे मैग्नीफिकेशन टर्म हम यूज़ नहीं करेंगे, हम वहाँ पे टर्म यूज़ करेंगे मैग्नीफाइंग पावर। मैग्नीफिकेशन जैसे किसी लेंस के लिए जब फाइंड करते हैं तो हाइट बाय हाइट या image distance by object distance उस तरह से करते हैं, पर यहाँ पे जो मैग्नीफाइंग पावर होगा इसे फाइंड करने के लिए हमें क्या करना होगा, दो एंगल को यहाँ पे डिवाइड करते हैं, रेशियो लेते हैं। कौन कौन से एंगल, यहाँ पे है इसका definition, magnifying power of a microscope का। The definition is visual angle formed by final image, ठीक है, जो भी फाइनल इमेज है वो कितना विजुअल एंगल मतलब बनाया होगा, that is beta, उसका नोटेशन लेंगे, उसको डिवाइड कर देंगे visual angle formed by object when kept at D. जब ऑब्जेक्ट को हम डी पे रखें, कैपिटल डी डिस्टेंस पे, ये क्या होता है कैपिटल डी? ये होता है डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन, ठीक है, distance of distinct vision. Normal eye के लिए 25 सेंटीमीटर होता है। जितने डिस्टेंस पे हमें क्लियरली दिखे, कितने मिनिमम डिस्टेंस पे हमें क्लियरली ऑब्जेक्ट दिखता है, उसको हम डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन बोलते हैं। नॉर्मल आई के लिए 25 सेंटीमीटर होता है। तो जब इस डिस्टेंस पे हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो वो कितना विजुअल एंगल सबटेंड करेगा, हमने उसको लिया अल्फा। तो बीटा बाय अल्फा करेंगे तो हमें मैग्नीफाइंग पावर मिलता है। ये हम फाइंड करेंगे दोनों microscope के लिए। तो पहले हम देखते हैं यहाँ पे simple microscope, see this simple microscope. Simple microscope क्या है? सिंपली एक कन्वेक्स लेंस है, जैसे कि मैग्नीफाइंग ग्लास, हम इसको यूज़ करते हैं मतलब पढ़ने के लिए। स्मॉल लेटर्स हमें मैग्नीफाई होके दिखता है इसमें, ठीक है। तो सिंपल microscope और मैग्नीफाइंग ग्लास, तो ये सिंपली एक कन्वेक्स लेंस है, वेरी शॉर्ट फोकल लेंथ होगा इसका, ठीक है। और इसको जब हम यूज़ करते हैं तो ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखते हैं? ऑब्जेक्ट को हम रखते हैं लेंस के और उस कन्वेक्स लेंस के ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में कहीं पे रखते हैं। तो हमारा सिक्स्थ केस यूज़ होता है यहाँ पे। ऑब्जेक्ट को अगर हम ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में कहीं पे रख दें तो उसका एक वर्चुअल इरेक्ट इमेज मैग्नीफाई होकर प्रोड्यूस होता है। ओके, तो यहाँ पे इसका एक मैग्नीफाइड इमेज हमें मिलेगा, यही हमारा पर्पस है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे फॉर्म होगा, देखो यहाँ पे डायग्राम दिया गया है। This is the lens, this is the optical centre, object A B, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, और यहाँ पे कहीं पे चलो इसका फोकस होगा, मान लेते हैं यहाँ पे कहीं पे इसका फोकस होगा। तो फोकस ऑप्टिकल सेंटर के बीच में हमने इसको रखा, इमेज फॉर्म हुआ, this is the parallel ray, focus से पास किया, ऑप्टिकल सेंटर से ये वाला रे पास किया, अनडेविएटेड गया, हमने इसको बैकवर्ड एक्सटेंड किया, यहाँ पे इसका वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बना ए डैश बी डैश। हमने हाइट लिया है यहाँ पे, ऑब्जेक्ट का हाइट एच ओ, इमेज का height H I, object distance U E symbol लिया गया है। यू ई इसलिए ताकि आई से उतने डिस्टेंस पे हम ऐसे ही मान के चलेंगे, आई यहीं पे ही सिचुएटेड मान के चलेंगे, ऑप्टिकल सेंटर वाले जगह पे आई है ऐसा ही मानते हैं हम, इसलिए यू ई, इस डिस्टेंस को हमने यू ई लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या करेंगे, सिंपल microscope में हम मैग्नीफाइंग पावर फाइंड करेंगे, बीटा बाय अल्फा। तो यहाँ पे देखो जब हम बीटा फाइंड करेंगे, this is beta, image यहाँ पे जो एंगल बना है, यहाँ पे आए है ऐसा मान के चलेंगे, यहाँ पे आए है, तो इमेज आए पे जो एंगल बना है, ऑप्टिकल सेंटर पे जो एंगल बना है, that is beta, visual angle. Okay, तो बीटा फाइंड करेंगे और फिर हम मानेंगे कि अगर ये ऑब्जेक्ट डी पे रखा होता, डी पे अगर रखा होता तो कितना एंगल बनाता, उसको हम अल्फा लेंगे और डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे समझना है हमें बीटा और अल्फ़ा जो है उसको हम टेन बीटा टेन अल्फ़ा के टर्म पे फाइंड करते हैं पहले। See this visual angle formed by image beta, उसको हम tan beta, for very small angle beta is nearly equal to tan beta, ऐसे ही मानेंगे। For very small angle beta equal to tan beta, तो वो हो रहा है A dash B dash by O B dash, A dash B dash by O B dash, इधर diagram A dash B dash by O B dash होगा, टेन बीटा करेंगे तो। अब देखो ये तो एक ही लाइन है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक, मतलब tan beta A dash B dash by O B dash तो है, पर ये भी तो एंगल बीटा है, तो इस छोटे से ट्रायंगल में A B by O B भी तो टेन बीटा होगा, है कि नहीं। A dash B dash by O B dash अगर ये टेन बीटा है तो A B by O B भी टेन बीटा ही होगा, तो इसलिए हम वहाँ पे A B by O B भी लिख सकते हैं, मतलब H O by U E. हम वहाँ पे देखो A B by O B भी लिख सकते हैं बीटा के लिए, that is H O by U E. Clear. After that see this visual angle formed by object kept at D, ठीक है, तो alpha equal to H O by D हम लिखेंगे। इसको हम डायग्राम में नहीं दिखाए हैं, पर ऐसे मान लेते हैं कि यहाँ पे जैसे ये हमारा लेंस हो गया, ओके लेंस हो गया, और ये प्रिंसिपल एक्सिस, और सपोज ये डी डिस्टेंस पे यहाँ से लेके ये कैपिटल डी डिस्टेंस पे हमने ऑब्जेक्ट को ऐसे रखा, ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो ये जो एंगल बनाया है this is alpha, ये हमारा अल्फा है। तो टेन अल्फा क्या होगा, एच ओ बाय डी, वही तो लिखे हैं, ये हमारा एच ओ है, H O by D, it is tan alpha. ठीक है, बीटा को अल्फा से डिवाइड कर देंगे, मतलब H O by U E by H O by D. तो यहाँ पे हमने मैग्नीफाइंग पावर में क्या मिला, डी बाय यू ई। तो डी तो फिक्स्ड है, है कि नहीं, डी फिक्स्ड, तो यू ई पे डिपेंड करता है कहाँ पे ऑब्जेक्ट को रखें, उस पर डिपेंड करता है कि कितना मैग्नीफाइंग पावर हमें मिल रहा है, यू ई पे डिपेंड करता है। तो ये तो मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला एक तो है, इसको हमें याद रखना है। साथ ही साथ हम यहाँ पे टू डिफरेंट केसेस देखते हैं। मैक्सिमम मैग्नीफिकेशन पाने के लिए एक केस देखेंगे क्या होता है मैग्नीफिकेशन, मैक्सिमम वैल्यू, और फिर बाद में हम देखेंगे for normal eye series for maximum magnification. Maximum magnification मिलेगा बीटा से, ओके। मैक्सिमम मैग्नीफिकेशन तब होता है जब इमेज जो है वो डी पे बने, क्योंकि डी डिस्टेंस पे होगा तो हमें ज़्यादा क्लियरली विजिबल होगा। तो मैक्सिमम मैग्नीफिकेशन तभी होता है जब फाइनल इमेज कहाँ पे बने, डी पे बने। That means हम यहाँ पे यू को ले लिए हैं minus U E according to sign convention, V को लेंगे माइनस डी। मैक्सिमम मैग्नीफिकेशन के लिए, और इमेज डिस्टेंस कहाँ पे होगा, डी पे बनेगा, सो माइनस डी लेंगे। और यहाँ पे हमने फाइंड किया लेंस फार्मूला यूज़ करके, यहाँ पे इसको हमने यूज़ किया, ठीक है। Finally will get one by U equal to one by F plus one by D. और मैग्नीफाइंग पावर के लिए क्या करना है, डी बाई यू ई चाहिए, तो यहाँ पे डी को मल्टीप्लाई कर देते हैं डी बाई यू ई, तो डी बाई एफ और ये डी बाई डी वन हो गया। So finally you will get for maximum magnification the formula will be one plus D by F.
Okay, so the focal length of that lens will decide the magnification. Maximum magnification इतना ही हो सकता है कन्वेक्स मतलब एक मैग्नीफाइंग ग्लास का और सिंपल microscope का, one plus D by F. Focal length ये डिसाइड कर रहा है कितना होगा मैक्सिमम मैग्निफिकेशन। क्लियर है? It is maximum magnification. इसके बाद देखते हैं सेकंड केस, अगर रिलैक्स्ड आई है, रिलैक्स्ड आई जहाँ पे बोला जाए तो वहाँ पे हम सोचेंगे कि फाइनल इमेज कहाँ पे बना होगा, इन्फिनिटी पे बना होगा। ओके, रिलैक्स्ड आई तभी कहते हैं जब फाइनल इमेज बन रहा होगा इन्फिनिटी पे। तो यहाँ पे वी को हम इन्फिनिटी लेंगे, यू को माइनस you ई, और यही सब पूरे लेंस फॉर्मूला वगैरह यूज़ करते करते चलेंगे तो देखना एट the end हमें मिल जाएगा D by F magnifying power. Okay, ये मैक्सिमम, ये मिनिमम, इसलिए मैग्नीफाइंग पावर जो रहता है सिंपल microscope का डी बाय एफ मिनिमम है, one plus D by F maximum है। ओके, उतना हो सकता है या उन दोनों के बीच में कुछ होगा मैग्नीफाइंग पावर का वैल्यू, मतलब फोकल लेंथ डिसाइड कर रहे हैं मेनली, वही बात है यहाँ पे। So it is about simple microscope. Okay, एक क्वेश्चन इसके रिलेटेड देख लेते हैं हम। यहाँ पे क्वेश्चन है, यहाँ पे एक मैग्नीफाइंग ग्लास है, फोकल लेंथ फाइव सेंटीमीटर दिया है। इसी लेंस को यूज़ करके, इसी मैग्नीफाइंग ग्लास को यूज़ करके क्लोजेस्ट और फारदेस्ट डिस्टेंस फाइंड करना है किसी ऑब्जेक्ट का। क्लोजेस्ट डिस्टेंस मतलब ऑब्जेक्ट का उसको क्लियरली देखने के लिए क्लोजेस्ट डिस्टेंस फाइंड करेंगे, मतलब ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना कम होना चाहिए फिर कितना ज़्यादा होना चाहिए। क्लोजेस्ट डिस्टेंस कैसे मिलेगा? जब हम लेंगे कि इमेज बन रहा होगा डिस्टेंस ऑफ डिस्टिंक्ट विजन में, कैपिटल डी 25 सेंटीमीटर में जब बन रहा होगा। फारदेस्ट मतलब जब इमेज इन्फिनिटी पे बन रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लेते हैं क्लोजेस्ट ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पहले, जब इमेज बनेगा डी पे माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर लेंगे उसको। ओके, ये फोकल लेंथ दिया है तो यहाँ से हम लेंस फॉर्मूला यूज़ करके you find कर लेंगे, इतना मिला। फिर फारदेस्ट ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के लिए हम क्या लेंगे, वी को इन्फिनिटी लेंगे, तो यहाँ से हमें यू मिलेगा सीधे। ओके, तो ऑब्वियसली फोकस पे रखने से ही इन्फिनिटी पे इमेज क्रिएट होता है, तो यहाँ पे ऑब्वियसली देखो u minus F, sorry infinity पे इमेज बना है तो ऑब्वियसली कहाँ पे रखे होंगे हम ऑब्जेक्ट को, फोकल लेंथ पे, फोकस पे, सीधे मिल रहा है हमें उतना। ओके, तो it is for farthest and closest object distance. फिर यहाँ पे बोला है maximum and minimum magnifying power, तो maximum magnifying power one plus D by F. Okay, formula हमने यूज़ किया, हमें सिक्स मिला और minimum D by F five मिला। ओके, तो ये वाला फॉर्मूला उसके मैग्नीफाइंग पावर के लिए होगा जो कि फोकल लेंथ डिसाइड करेगा, मैक्सिमम कितना होना है, मिनिमम कितना होना है। Okay, so it is about simple microscope.